तो हे गाइस नमस्कार, आप लोगों का Top Ten Classes की प्यारे से यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। गाइस आज की क्लास में हम लोग बात करने वाले हैं कक्षा बारह की भौतिक विज्ञान की प्रकाश विद्युत प्रभाव एवं द्रव्य तरंगों के चैप्टर के बारे में हम लोग चर्चा कर रहे हैं। सबसे पहला लेक्चर आया था प्यारे बच्चों, उम्मीद है कि आपको वहां पर सारी चीजें समझ में आई होंगी। आज की क्लास में हम लोग बात करेंगे आइंस्टीन के प्रभाव के वैद्युत समीकरण का, यानी हम कह ले आइंस्टीन का विद्युत समीकरण की चर्चा करेंगे प्यारे बच्चों, जो कि आपके एग्जाम के दृष्टि से मोस्ट इंपॉर्टेंट है प्यारे बच्चों। फिर साथ में चर्चा करेंगे डी-ब्रॉगली तरंगदैर्घ्य और विभिन्न कणों के लिए तरंग तरंगदैर्घ्य का व्यंजक क्या होता है। इन तीन टॉपिकों का हम चर्चा करेंगे प्यारे बच्चों, और अंत तक बने रहिएगा क्योंकि आज की टॉपिक है आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो चलिए आइंस्टीन का प्रकाश विद्युत समीकरण चर्चा करने से पहले आप चैनल पे नए आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा प्यारे बच्चों, और वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कीजिए और दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस आइए हम बात करते हैं आइंस्टीन के प्रकाश विद्युत समीकरण। तो यहाँ पर सबसे पहले हम लोग देखेंगे कि आइंस्टीन ने प्रकाश विद्युत समीकरण कब दिया। तो आइंस्टीन ने अपना जो प्रकाश विद्युत समीकरण दिया था वो सन उन्नीस सौ पांच ईस्वी में आइंस्टीन ने अपना प्रकाश विद्युत समीकरण दिया। अब आइंस्टीन ने प्रकाश के विद्युत प्रभाव को व्याख्या करने के लिए, आइंस्टीन ने प्रकाश के विद्युत प्रभाव की व्याख्या करने के लिए किस मॉडल को अपनाया था प्यारे बच्चों? क्वांटम मॉडल को अपनाया। को मॉडल को अपनाया प्यारे बच्चों? क्वांटम मॉडल के अनुसार जो है उन्होंने प्रकाश के विद्युत प्रभाव की व्याख्या किस मॉडल के अनुसार प्यारे बच्चों? क्वांटम मॉडल। किसके? क्वांटम मॉडल के अनुसार। क्वांटम मॉडल के आधार पर, क्वांटम मॉडल के आधार पर आइंस्टीन ने मॉडल के आधार पर आइंस्टीन ने एक कल्पना प्रस्तुत की, आइंस्टीन ने एक मॉडल प्रस्तुत किया जिसे हम कहते हैं आइंस्टीन का प्रकाश विद्युत समीकरण। अब उन्होंने क्या बताया, सबसे पहले हम जानेंगे आखिर क्वांटम मॉडल क्या होता है, आखिर क्वांटम मॉडल क्या होता है। तो ये क्वांटम मॉडल क्या होता है पहले बच्चों ध्यान से सुनिएगा कि किसी भी स्रोत से, किसी भी प्रकाश स्रोत से जो प्रकाश निकलता है वो पैकेट या बंडलों के रूप में निकलता है, यही क्वांटम मॉडल होता है। पहले बच्चों ध्यान से देखिएगा, जैसे मैंने क्या कहा कि ये कोई प्रकाश स्रोत, ये क्या है, कोई प्रकाश स्रोत है। अब इनसे जो प्रकाश किरणें निकल रही हैं वो प्रकाश किरणें ऐसा नहीं कि एक एक करके निकलती है, ऐसा नहीं है। क्वांटम मॉडल कहता है इनसे निकलने वाली जो प्रकाश है वो पैकेट या बंडल या समूह में क्या करते हैं, निकलते हैं, और वो आगे एक सरल रेखा में क्या करते हैं, गमन करते हैं। ये कहने का मतलब था क्वांटम का सिद्धांत। क्वांटम का सिद्धांत क्या कहता था कि किसी भी प्रकाश स्रोत से जो निकलने वाली प्रकाश किरणें होती हैं वो बंडलों या समूहों में या पैकेटों में निकलती हैं, और प्रत्येक की जो ऊर्जा होती है वो एच न्यू होती है, और इन्हें ही हम क्या कहते हैं, क्वांटा कहते हैं या तो फोटान कहते हैं। इन्हें ही हम क्या कहते हैं पहले बच्चों, क्वांटा। क्या कहते हैं, क्वांटा कहते हैं, या हम कहते हैं फोटान कहते हैं, और जिसकी ऊर्जा होती है एच न्यू। क्या होती है, एच न्यू। एक बार फिर से समझ लीजिएगा कि भैया क्वांटम मॉडल क्या होता है, तब हम आएंगे आइंस्टीन के पास, अभी आएंगे। क्वांटम मॉडल क्या होता है? क्वांटम मॉडल ये होता है कि किसी भी प्रकाश स्रोत से, किसी भी प्रकाश स्रोत से जो प्रकाश किरणें बाहर आती हैं, किसी भी प्रकाश स्रोत से निकलने वाली जो प्रकाश किरणें होती हैं वो पैकेट या बंडलों या समूहों में निकलती हैं, और प्रत्येक, प्रत्येक फोटान की या प्रत्येक क्वांटा की जो ऊर्जा होती है वो एच न्यू के बराबर होती है। किसके बराबर होती है प्यारे बच्चों? एच न्यू के बराबर होती है। इन्हें ही हम क्या कहते हैं? फोटान कहते हैं। क्या आप इतनी बात क्लियर कर पा रहे हैं कि आइंस्टीन का जो प्रकाश विद्युत समीकरण है वो इन्हीं के आधार पर आधारित है, क्वांटम सिद्धांत के आधार पर आधारित है। अब ध्यान से समझिएगा, आइंस्टीन ने सन 1905 में क्वांटम, क्वांटम मॉडल के आधार पर उन्होंने बताया कि जब, जब किसी धातु के पृष्ठ, जब किसी धातु के पृष्ठ पर, एज एग्जाम्पल मान लो प्यारे बच्चों कि ये कोई धातु का पृष्ठ था, ये कोई धातु का क्या था, पृष्ठ था। अब ध्यान से देखिएगा, इसमें से जो इलेक्ट्रॉन है, ऐसे इलेक्ट्रॉन होते हैं धातु में। अब ध्यान, जब उन्होंने कहा कि जब किसी धातु के पृष्ठ पर आप लोग प्रकाश किरणें आपतित कराते हैं, प्रकाश किरणें क्या कराते हैं, आपतित कराते हैं, तो आइंस्टीन के कहने का मतलब था कि ये सभी प्रकाश किरणें बंडल में गिरते होंगे। किसमें भैया प्यारे बच्चों? बंडलों में आपतित होते हैं और प्रत्येक बंडल की ऊर्जा, प्रत्येक की ऊर्जा क्या होती है, एच न्यू होती है। आइंस्टीन ने ये बताया कि जब किसी धातु के पृष्ठ पर हम लोग क्या करते हैं, प्रकाश किरणें गिराते हैं, क्या गिराते हैं, प्रकाश किरणें गिराते हैं, तो प्रकाश किरणें गिराने के बाद वो जो प्रकाश किरणों की जो ऊर्जा होती है, प्रकाश किरणों की जो ऊर्जा होती है एच न्यू, प्रकाश किरणों की जो ऊर्जा होती है, प्रकाश किरणों की जो ऊर्जा होती है प्यारे बच्चों, वो दो भागों में क्या हो जाती है, बट जाती है। वो दो भागों में बट जाती है। एक होती है इलेक्ट्रॉन को उत्सर्जन कराने में, किसको प्यारे बच्चों, इलेक्ट्रॉन को बाहर निकालने में, और साथ में प्यारे बच्चों ध्यान से देखिएगा, साथ में जो बची हुई ऊर्जा होती है, जो ऊर्जा कुछ बच जाती है इलेक्ट्रॉन को बाहर निकालने के बाद, वो ऊर्जा, वो ऊर्जा व्यय हो जाती है इलेक्ट्रॉन को गतिज ऊर्जा देने, इलेक्ट्रॉन को, इलेक्ट्रॉन को गतिज ऊर्जा देने में या इलेक्ट्रॉन को गति देने में क्या हो जाती है, व्यय हो जाती है। तो यही आइंस्टीन का प्रकाश विद्युत समीकरण था। एक बार फिर से समझ लेना आइंस्टीन ने क्या बताया। आइंस्टीन ने क्वांटम मॉडल के आधार पर प्रकाश विद्युत प्रभाव की व्याख्या की। आइंस्टीन ने क्वांटम मॉडल को अपनाया और प्रकाश विद्युत प्रभाव की क्या की, व्याख्या की। अब क्वांटम मॉडल क्या होता है प्यारे बच्चों, मैंने बताया कि जब किसी भी स्रोत से, क्वांटम मॉडल यह बताता है कि किसी भी स्रोत से जो प्रकाश किरणें निकलती है वो बंडल में निकलती हैं, समूह में निकलती हैं, पैकेट के रूप में निकलती हैं, जिन्हें हम क्वांटा या फोटान कहते हैं, जिनकी ऊर्जा एच न्यू होती है। यह क्वांटम मॉडल था। अब, अब आइंस्टीन ने क्या बताया अभी, क्वांटम मॉडल के अनुसार जब कोई फोटान या जब कोई बंडल या जब कोई क्वांटा, जब कोई फोटान किसी धातु के पृष्ठ पर पड़ता है, जब कोई फोटान किसी धातु के पृष्ठ पर गिरता है, तो फोटान की जो संपूर्ण ऊर्जा होती है वो दो भागों में क्या हो जाती है, बंट जाती है। एक फोटॉन का कुछ ऊर्जा इलेक्ट्रॉन को बाहर निकालने में खपत हो जाती है और जो बची हुई ऊर्जा होती है वो इलेक्ट्रॉन को त्वरित करने में, इलेक्ट्रॉन को गति प्रदान करने में व्यय हो जाती है। यही आइंस्टीन का प्रकाश विद्युत समीकरण था प्यारे बच्चों। क्या आपको इतनी बातें समझ में आई? ऐसा समझ लीजिए कि जैसे इन्होंने क्या बताना चाहा कि आइंस्टीन भैया केवल आपको यही बताना चाह रहे थे कि अगर हम किसी भी धातु के पृष्ठ पर 100 जूल या 100 जूल क्या कर रहे हैं, ऊर्जा दे रहे हैं, उसको 100 जूल ऊर्जा दे रहे हैं, तो अगर 70 जूल ऊर्जा इलेक्ट्रॉन को बाहर निकालने में खत्म हो जाती है तो जो 30 जूल ऊर्जा होगी वो 30 जूल ऊर्जा इलेक्ट्रॉन को गति करने में व्यय हो जाएगी प्यारे बच्चों। यही आइंस्टीन के कहने का मतलब था। तो आइए हम इन सब चीजों को यहाँ पर लिख लेते हैं, तब आगे हम बात करेंगे उनके समीकरण का निगमन। प्यारे बच्चों उम्मीद है कि आपको जो सारी चीजें मैंने अभी समझाया है वो चीजें आपको समझ में आ गई होंगी। अब हम उसको लिख, तो गाइज हम लोगों ने जो चीजें समझी थी वो सारी चीजें हमने यहाँ पर लिखा है प्यारे बच्चों। आइए एक एक लाइन हम लोग पढ़ लेते हैं, एक एक लाइन समझ लेते हैं। ध्यान से समझिएगा कि आइंस्टीन का जो प्रकाश विद्युत समीकरण आया था वो सन 1905 में आया था प्यारे बच्चों, और उन्होंने किस मॉडल का आधार बनाया था? क्वांटम मॉडल को आधार बनाते हुए प्रकाश के विद्युत प्रभाव की उन्होंने क्या किया था, व्याख्या। अब कैसे किया, पहले सबसे पहले हम समझे क्वांटम मॉडल क्या होता है। क्वांटम मॉडल होता है कि इस मॉडल के अनुसार स्रोत से, प्रकाश स्रोत से निकलने वाली जो प्रकाश किरणें होती हैं वो बंडलों के रूप में, छोटे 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 बंडलों के रूप में बाहर आती हैं, जिन्हें हम क्या कहते हैं, फोटॉन कहते हैं। और प्रत्येक फोटॉन की जो ऊर्जा होती है प्यारे बच्चों वो एच न्यू होती है। यानी इनके कहने का मतलब है प्यारे बच्चों कि जैसे आपने कोई टॉर्च ले लिया, अब इस टॉर्च से जो प्रकाश किरणें निकल रही हैं वो प्रकाश किरणें छोटे छोटे बंडलों के रूप में, छोटे छोटे पैकेटों के रूप में निकलते हैं, जिन्हें हम क्या कहते हैं प्यारे बच्चों, फोटॉन का नाम देते हैं। जिन्हें हम क्या नाम देते हैं, फोटॉन का नाम देते हैं। क्या नाम देते हैं, फोटॉन का नाम देते हैं। और प्रत्येक फोटॉन की जो ऊर्जा होती है इन्हें हम क्या कहते हैं प्यारे बच्चों, फोटॉन कहते हैं। और इसकी ऊर्जा एच न्यू होती है। क्या होती है, एच न्यू। तो प्रत्येक फोटॉन की ऊर्जा क्या होती है, एच न्यू के बराबर होती है। जहां एच, जहां एच क्या होता है, प्लांक नियतांक होता है। क्या होता है प्यारे बच्चों, प्लांक नियतांक होता है। और न्यू क्या होती है, आपतित प्रकाश की आवृत्ति। न्यू क्या होती है प्यारे बच्चों, आवृत्ति होती है। क्या होती है, आवृत्ति होती है। क्या आपको इतनी बात क्लियर हुआ प्यारे बच्चों? ये था आपका क्वांटम मॉडल, ये था आपका क्वांटम मॉडल। अब हम क्या करेंगे भाई, आइंस्टीन के अनुसार आइंस्टीन के प्रकाश विद्युत समीकरण की व्याख्या करने चल रहे हैं हम लोग। ध्यान से देखिएगा, आइंस्टीन भैया क्या बताया था? आइंस्टीन ने बताया कि चलो जब आप इन्हें फोटॉन कहते हो तो जब कोई फोटॉन यानी जब कोई प्रकाश का बंडल, जब कोई प्रकाश का समूह किसी धातु के पृष्ठ पर गिरता है, यही चीज करें कि जब कोई फोटॉन किसी धातु के पृष्ठ पर गिरता है तो फोटान की संपूर्ण ऊर्जा, पूरे बंडलों की संपूर्ण ऊर्जा, फोटान की संपूर्ण ऊर्जा एच न्यू दो भागों में बट जाती है। कितने भागों में बट जाती है प्यारे बच्चों? दो भागों में बट जाती है। अब वो सबसे पहला भाग क्या होता है भैया? एच न्यू का जो कुछ भाग होता है वो इलेक्ट्रॉन को बाहर निकालने में खत्म हो जाता है। जो संपूर्ण ऊर्जा है उसका कुछ भाग इलेक्ट्रॉन को धातु के पृष्ठ से बाहर निकालने में क्या हो जाती है? खत्म हो जाती है। और जिसे हम क्या कहते हैं? कार्यफलन भी कहते हैं प्यारे बच्चों। आगे ध्यान से समझिएगा। और जो बची हुई ऊर्जा होती है वो इलेक्ट्रॉन को गतिशील करने में, इलेक्ट्रॉन को गति प्रदान करने में क्या हो जाती है? व्यय हो जाती है प्यारे बच्चों। यही चीज आइंस्टीन का क्या है? प्रकाश विद्युत समीकरण है। प्यारे बच्चों इसको हम समझने के लिए कुछ इस प्रकार समझ लेते हैं। जैसे मैंने क्या कहा कि ये कोई धातु हो गई, ये कोई क्या हो गई? धातु हो गई। अब इस धातु के अंदर इलेक्ट्रॉन थे प्यारे बच्चों, क्या थे? इलेक्ट्रॉन थे। अब हमने कहा कि जब कोई फोटान, जब कोई फोटान, ध्यान से देखिएगा, मैं लाइनिंग से समझ रहा हूं, जैसे मैंने कहा तीन चार ये पांच ये छह, छह लाइन है, हम मान के चल रहे हैं कि छह फोटान है। अब छह फोटान इस इलेक्ट्रॉन पे क्या कर रहा है? आपतित हो रहा है। जैसे ही इस धातु के पृष्ठ पे पड़ा प्यारे बच्चों, तो ये जो छह फोटान थे ये इलेक्ट्रॉन पे पड़ना स्टार्ट हुए। तो मान लेते हैं कि जैसे ये फोटान की जो प्रत्येक ऊर्जा है वो छह न्यू के बराबर, कितनी है? छह, कितनी है? छह। अब इनमें से तीन फोटान, तीन फोटान इलेक्ट्रॉन को बाहर निकालने में खत्म हो गए, तीन फोटान इलेक्ट्रॉन को बाहर निकालने में हो गए। तो भैया जो ये बची हुई तीन फोटान है, ये तीन फोटान इलेक्ट्रॉन को गतिशील कराने में क्या होगी? व्यय होगी। बस यही आइंस्टीन के प्रकाश विद्युत समीकरण थे। प्यारे बच्चों उम्मीद है कि आपको आइंस्टीन का प्रकाश विद्युत समीकरण समझ में आया होगा। अब आइए हम इनके व्यंजक को लिखते हैं गणितीय रूप में। जो चीजें हमने समझा वही चीजें अब गणितीय रूप में लिखा जाएगा। तो मानते हैं कि ये जो प्रकाश है, ये जो फोटान है ना, ये जो आपतित फोटान हो रहा है उसकी आवृत्ति न्यू नाम देते हैं। यदि यदि आपतित प्रकाश की यदि आपतित प्रकाश की आवृत्ति न्यू क्या हो प्यारे बच्चों? न्यू हो। धातु का कार्यफलन, धातु का कार्यफलन ओमेगा नॉट था। धातु का कार्यफलन मतलब प्यारे बच्चों धातु के पृष्ठ से इलेक्ट्रॉन को बाहर निकालने में जो ऊर्जा है वो कितना है? डब्ल्यू नॉट हो। तथा इलेक्ट्रॉन की गतिज ऊर्जा, इलेक्ट्रॉन की अधिकतम गतिज ऊर्जा, इलेक्ट्रॉन का अधिकतम गतिज ऊर्जा, अधिकतम गतिज ऊर्जा, ध्यान से देखिएगा प्यारे बच्चों, अधिकतम जो गतिज ऊर्जा है वो हम मान लेते हैं के मैक्स। क्या मान लेते हैं प्यारे बच्चों? के मैक्स। आवृत्ति न्यू हो, कार्यफलन डब्ल्यू नॉट हो, ओमेगा नॉट हो और अधिकतम गतिज ऊर्जा का के मैक्स हो।
तो, तो आइंस्टीन के नियम से, आइंस्टीन के समीकरण से, आइंस्टीन का समीकरण क्या कहता था कि ये संपूर्ण ऊर्जा दो भागों में बट रही है, तो संपूर्ण ऊर्जा हम मान लेते ई, संपूर्ण ऊर्जा क्या है पहले बच्चों, ई। तो ई जो होगी वो कितने भागों में बढ़ जाती, दो भागों में, एक ओमेगा नॉट किसके भैया, ओमेगा नॉट के बराबर होगा, और साथ में किसके, के मैक्स के, के मैक्स यानी अधिकतम गतिज ऊर्जा हो जाएगी प्यारे बच्चों। अब हम क्या करते हैं, के की किसी भी कण की गतिज ऊर्जा का फॉर्मूला जानते हैं, के इक्वल टू क्या होता है, हाफ एम वी स्क्वायर, यही होता है ना प्यारे बच्चों। तो हम ये चीज वहां पर रख सकते हैं, तो क्या हो जाएगा, ये भी है। अब अगर हम ध्यान से देखें तो ई, ये देख पा रहे हैं आप, ये देख पा रहे हैं ना प्यारे बच्चों। तो अगर मैं क्या करूं, ई की वैल्यू होती है एच न्यू, ई की वैल्यू क्या होती है, एच न्यू। तो ई के स्थान पर अगर हम एच न्यू रखेंगे, ध्यान से देखिएगा, और डब्ल्यू भी आपका ऊर्जा है, डब्ल्यू क्या हो जाएगा, डब्ल्यू का भी एच न्यू ही होगा, परंतु यहाँ न्यू not लग जाएगा प्यारे बच्चों, बराबर ये हाफ एम वी स्क्वायर है, क्या है, हाफ एम वी स्क्वायर, ठीक यही है। अब ध्यान से देखिए ये आपका प्लस है, तो भाई इक्वल के इधर आएगा तो ये प्लस वाला इधर आता है तो क्या हो जाता है प्यारे बच्चों, माइनस हो जाता है। तो माइनस एच न्यू not बराबर इधर क्या बचेगा, हाफ एम वी स्क्वायर। ध्यान से देखना दोनों में क्या कॉमन है, एच कॉमन है, तो न्यू माइनस क्या हो जाएगा, न्यू not बराबर एक बटे दो एम वी स्क्वायर। तो प्यारे बच्चों ये रहा आपका आइंस्टीन का भी प्रकाश विद्युत समीकरण और विस्तार रूप से ये भी आपका आइंस्टीन का प्रकाश विद्युत समीकरण है, ये भी आपका आइंस्टीन का प्रकाश विद्युत समीकरण है। इस प्रकार प्यारे बच्चों आइंस्टीन का जो प्रकाश विद्युत समीकरण है वो पूर्ण रूप से क्या होता है, समाप्त होता है। आप तो गाइस हमारी नेक्स्ट टॉपिक है और इस चैप्टर की लास्ट टॉपिक है प्यारे बच्चों। इस टॉपिक में हम क्या देखेंगे कि भाई द्रव्य तरंग की प्रकृति, चैप्टर का जो सेकंड पोर्शन आता है वो है द्रव्य तरंग की प्रकृति। अभी हम समझेंगे द्रव्य तरंग क्या होता है, वो भी हम आपको बताएंगे प्यारे बच्चों, और साथ में उसी से रिलेटेड है डी ब्रॉगली का तरंग दैर्घ्य या डी ब्रॉगली का तरंग समीकरण। प्यारे बच्चों मोस्ट इंपॉर्टेंट हेडिंग है और एकदम मक्खन वाली भाषा में हम समझाएंगे, ध्यान से समझिएगा बस। केवल भैया एक प्लांक का सिद्धांत है जिसे आप क्वांटम सिद्धांत कहते हैं। एक मिनट थोड़ा सा मुझे आप टाइम दीजिए बस, बाकी बाद में हम आएंगे उधर। भैया आपने प्यारे बच्चों पढ़ा क्वांटम सिद्धांत, क्या पढ़ा आपने? क्वांटम सिद्धांत, एक चीज पढ़ा आपने, ठीक। उससे पहले आपने तरंग सिद्धांत पढ़ा था, हाइगेंस, उससे पहले आपने पढ़ा था तरंग सिद्धांत, ठीक। तो ध्यान से देखिएगा, तरंग सिद्धांत के आधार पे प्रकाश के किसकी व्याख्या हुई? प्रकाश के तरंग की व्याख्या हुई, प्रकाश के तरंग प्रकृति की व्याख्या हुई। किसकी व्याख्या हुई प्यारे बच्चों? प्रकाश के तरंग प्रकृति की व्याख्या हुई ना। और क्वांटम के सिद्धांत के अनुसार प्रकाश के कण के प्रकृति की व्याख्या हुई, प्रकाश के कणात्मक, प्रकाश के कणात्मक प्रकृति की क्या हुई, व्याख्या हुई। क्या आप इतनी बात मान रहे हैं? ध्यान से देखिएगा, प्रकाश के कणात्मक प्रकृति की व्याख्या क्वांटम सिद्धांत के अनुसार हुआ। इसी में आप लोगों ने देखा था प्रकाश विद्युत प्रभाव ना, प्रकाश विद्युत प्रभाव आपने इसी में देखा। साथ में क्या होता है प्यारे बच्चों, प्रकाश विद्युत प्रभाव के साथ साथ एक होता है रमन प्रभाव। क्या होता है प्यारे बच्चों? रमन प्रभाव। ये सब सारी घटनाएं इसमें हो रही थी। अब प्रकाश के जो तरंग प्रकृति था उसमें आपने क्या देखा? व्यतिकरण देखा। क्या देखा प्यारे बच्चों? व्यतिकरण। फिर उसके बाद ध्रुवण होता है, फिर उसके बाद विवर्तन होता है। ये सब सारी चीजें, यानी तरंग सिद्धांत के आधार पर हम प्रकाश की तरंग प्रकृति की व्याख्या करते हैं और क्वांटम सिद्धांत के अनुसार प्रकाश के कणात्मक प्रकृति की व्याख्या करते हैं। तो इन दोनों बातों से यह निष्कर्ष निकल रहा है कि प्रकाश की जो प्रकृति होती है वो डुअल नेचर होती है, मतलब प्रकाश द्वैत प्रकृति का होता है, यानी प्रकाश कुछ घटनाओं में तरंग के भांति व्यवहार करता है, कुछ घटनाओं में तरंग के भांति व्यवहार करता है और कुछ घटनाओं में प्रकाश जो होता है वो कण के भांति व्यवहार करता है। ये बात इतनी समझ रहे हैं, यानी कहीं कहीं प्रकाश कण के रूप में भी व्यवहार कर रहा है, कहीं कहीं प्रकाश तरंग के रूप में भी व्यवहार कर रहा है। तो इन दोनों बातों से यह निष्कर्ष निकलता है कि प्रकाश का डुअल नेचर होता है, प्रकाश द्वैत प्रकृति का होता है। तो उसी समय फ्रांसीसी वैज्ञानिक लुइस दे ब्रॉगली, इनको हम लोग केवल डी ब्रॉगली कह रहे हैं, तो इनका नाम लुइस डी ब्रॉगली था। तो जो ये डी ब्रॉगली थे उन्होंने कहा कि आप एक बात मेरी भी ध्यान से सुनना प्यारे बच्चों। उन्होंने क्या बोला था कि जिस प्रकार प्रकाश की डुअल नेचर होता है, जिस प्रकार प्रकाश कण और तरंग के रूप में चलता है, उसी प्रकार उसी प्रकार कुछ ऐसे कण भी होते हैं, कुछ ऐसे द्रव्य कण भी होते हैं जो कि तरंग और कण के रूप में व्यवहार करते हैं। ऐसे ही तरंगों को, ऐसे ही कणों को द्रव्य कण कहते हैं और इन कणों से निकलने वाली तरंग को द्रव्य तरंग कहते हैं। और प्यारे बच्चों, इन्हीं चीजों को सम, समझने के लिए द्रव्य कणों के बारे में या द्रव्य कणों से संबंधित डी ब्रॉगली ने एक मॉडल प्रस्तुत किया, उसी को हम कहते हैं डी ब्रॉगली समीकरण। एक बार मैं फिर से आपको सारी चीज व्याख्या कर रहा हूं, दिमाग को एकदम कॉन्सेंट्रेट कीजिए। सबसे पहली लाइन, प्रकाश के क्वांटम सिद्धांत के अनुसार प्रकाश के कण की व्याख्या हुई, प्रकाश के कणात्मक प्रकृति की व्याख्या की गई और तरंग सिद्धांत के आधार पर प्रकाश की तरंग की व्याख्या की गई। ठीक, इतनी बात हुई। इन दोनों चीजों से यह निष्कर्ष निकल रहा है कि प्रकाश का डुअल नेचर होता है, जिस प्रकाश की द्वैत प्रकृति होती है। तो भैया उसी समय लुइस डी ब्रॉगली ने बोला, रुको रुको जरा ठहरो, जिस प्रकार प्रकाश की डुअल नेचर होता है, जिस प्रकार प्रकाश की द्वैत प्रकृति होती है, उसी प्रकार कुछ ऐसे कण भी मौजूद हैं, यहां पर कुछ ऐसे कण भी उपस्थित हैं जो डुअल नेचर रखते हैं, यानी वो कण के रूप में भी चलते हैं और तरंग के रूप में भी चलते हैं। तो ऐसे कणों को द्रव्य कण कहते हैं और द्रव्य कणों से निकलने वाली तरंग द्रव्य तरंग कहलाता है। प्यारे बच्चों ध्यान से देखिएगा, अब इन्हीं से, इन्हीं के लिए लुइस ने एक मॉडल प्रस्तुत किया। अब वो मॉडल आपका क्या है प्यारे बच्चों, आइए हम उसको समझते हैं। ठीक है, जो हमने समझा था वो सारी चीजें हमने यहाँ पर लिखा प्यारे बच्चों। क्या लिखा गया ध्यान से देखिएगा। डी ब्रॉगली का अनुसार जो है क्या बताया कि डी ब्रॉगली ने बताया कि भाई जिस प्रकार प्रकाश की द्वैत प्रकृति होती है ऐसा केवल प्रकाश में ही नहीं होता, बल्कि बल्कि कुछ ऐसे द्रव्य कण होते हैं जिनकी द्वैत प्रकृति होती है। आगे वो बता रहे हैं कि जब कोई द्रव्य कण जैसे इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन, जब कोई द्रव्य कण जैसे इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन आदि गतिमान होते हैं, आदि गतिशील हो, तो वो एक तरंग के भांति क्या करता है, व्यवहार करता है। यानी अगर इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन क्या हो जाए पहले बच्चों, गतिमान हो जाए, तो वो एक तरंग के भांति व्यवहार करते हैं। ऐसे तरंगों को हम द्रव्य तरंग का नाम देते हैं या डी ब्रॉगली तरंग दैर्घ्य कहते हैं, या इसे क्या कहते हैं प्यारे बच्चों, डी ब्रॉगली तरंग दैर्घ्य ज्ञात, डी ब्रॉगली तरंग दैर्घ्य कहते हैं। अब हम डी ब्रॉगली तरंग दैर्घ्य के लिए व्यंजक प्राप्त करने चल रहे हैं प्यारे बच्चों। तो चलिए हम लोग व्यंजक प्राप्त कर लेते हैं। ध्यान से देखिएगा, बहुत ही छोटा सा नॉर्मल सा टॉपिक है, ध्यान से देखिए क्या कहता है कि प्लांक नियतांक के अनुसार, प्लांक क्वांटम सिद्धांत के अनुसार, ध्यान से देखिएगा, प्लांक क्वांटम के सिद्धांत के अनुसार, के सिद्धांत के अनुसार, प्लांक क्वांटम सिद्धांत के अनुसार क्या होगा, ध्यान से देखिए। प्लांक क्वांटम सिद्धांत के अनुसार फोटॉन की जो ऊर्जा होगी वो एच न्यू के क्या होगी, बराबर होगी। समीकरण नंबर एक। आइंस्टीन के समीकरण के अनुसार, आइंस्टीन के समीकरण के अनुसार आइंस्टीन का समीकरण क्या कहता है कि यदि हम उनका द्रव्यमान m मान लें तो हो जाएगा E equal to M C square, समीकरण नंबर दो। अब देखिए समीकरण एक और दो का ये दोनों पक्ष बराबर हैं प्यारे बच्चों, दोनों पक्ष बराबर हैं तो ये भी दोनों पक्ष क्या होंगे, बराबर होंगे। तो क्या हो जाएंगे प्यारे बच्चों, ध्यान से देखिएगा, यहां से क्या हो जाएगा, समीकरण एक व दो से क्या हो जाएगा, H nu equal to M C square, H nu equal to कितना आ जाएगा, एम सी स्क्वायर आ गया। क्या इतनी बात आपकी क्लियर हो रही होगी प्यारे बच्चों? उम्मीद है कि आपको इतनी बातें समझ में आ रही होंगी। अब हम क्या करते हैं, ध्यान से देखना। अब हम करते क्या है, यहां से यम का मान निकालते हैं, तो सी को उठा के इधर कर देते हैं तो क्या आ जाएगा, एच न्यू बटे क्या आ जाएगा, सी स्क्वायर बराबर यम। ठीक, समीकरण नंबर तीन। क्या इतनी बात आपकी क्लियर हो गई? इतनी बात आपकी क्लियर हो गई। अब हम क्या ज्ञात करेंगे, फोटान का संवेग ज्ञात करेंगे। क्या ज्ञात करेंगे प्यारे बच्चों, संवेग। तो ध्यान से देखिएगा, फोटान का संवेग, फोटान का संवेग। तो प्यारे बच्चों ध्यान से देखिएगा, फोटान का संवेग P equal to होता है m इंटू we ना। तो समीकरण तीन से m का मान रखने पर, बस समीकरण तीन से m का मान रखने पर, m का मान रखने पर, तो ध्यान से देखिए, अब जैसे ही समीकरण तीन से m का मान यहां पर रखेंगे तो रखिए P equal to क्या आ जाएगा, ध्यान से देखिए, m के स्थान पे क्या आएगा, एच न्यू बटे सी स्क्वायर इंटू क्या हो जाएगा प्यारे बच्चों, v। V, v भी चाल है प्यारे बच्चों, यहाँ जो v है वेग होता है, ध्यान से देखिएगा, तो यहाँ जो v है तो v के स्थान पर हम c रख सकते हैं क्योंकि वहां चाल प्रकाश की चाल के बराबर होगा। तो ये जो c है यहाँ c आ जाएगा, ये c एक c से क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, तो p equal to आएगा h new बटे c। ध्यान से देखिए, अब हम क्या करते हैं प्यारे बच्चों कि अगर हम उठा के इनको इधर कर दें, इनको उठा के इधर कर दें, न्यू को नीचे कर दें, तो न्यू जाएगा ऊपर नीचे, तो क्या हो जाएगा, सी अपान न्यू हो जाएगा। क्या हो जाएगा, सी अपान न्यू। तो P equal to आ जाएगा एच अपान क्या हो जाएगा, C अपान न्यू, एच अपान क्या हो जाएगा, सी अपान न्यू। ध्यान से देखिए, अब क्या करते हैं कि सी अपान न्यू को हम लैम्डा के नाम से जानते हैं। सी अपान न्यू को क्या कहते हैं, तरंगदैर्घ्य कहते हैं। Lambda equal to C upon nu, चाल बटे आवृत्ति, चाल बटे आवृत्ति क्या कहलाता है, तरंगदैर्घ्य कहलाता है। तो चूंकि क्या होता है, लैम्डा इक्वल टू क्या होता है, सी अपान न्यू होता है ना, तो यहां रख दें तो P equal to आ जाएगा एच अपान लैम्डा। अब लैम्डा को इधर कर दे, P को इधर कर दे, तो लैम्डा का व्यंजक मिल जाएगा प्यारे बच्चों, लैम्डा इक्वल टू क्या हो जाएगा, एच बटे पी, एच बटे पी। यही है डी ब्रॉगली तरंग दैर्घ्य का व्यंजक, यही है डी ब्रॉगली तरंग दैर्घ्य का व्यंजक, जहां P क्या होता है, संवेग होता है। P क्या होता है प्यारे बच्चों, संवेग होता है।
और लैम्डा एच क्या होता है, प्लांक नियतांक होता है। क्या होता है प्यारे बच्चों, प्लांक नियतांक, जिसका मान छह दशमलव छह दो गुणे दस घाते माइनस चौंतीस होता है। ध्यान से, प्लांक नियतांक। लैम्डा क्या होता है, डी ब्रोगली तरंगदैर्घ्य या तरंगदैर्घ्य, ध्यान से देखिएगा, तरंगदैर्घ्य ना। अब हम जानते हैं जो P होता है वो m इंटू we के बराबर होता है। P इक्वल टू क्या होता है, m इंटू we, तो P के स्थान पर ये भी रख सकते हैं, तो लैम्डा इक्वल टू क्या आ जाएगा, h अपान एम बी। ये है डी ब्रोगली तरंग का समीकरण। ये क्या है, डी ब्रोगली तरंग समीकरण, डी ब्रोगली तरंग का समीकरण, ठीक, ये, ठीक, ये है प्यारे बच्चों। इस प्रकार आपका डी ब्रोगली तरंग दैर्घ्य या डी ब्रोगली का जो तरंग समीकरण है वो पूर्ण रूप से क्या होता है प्यारे बच्चों, समाप्त होता है। एक बार हम फिर से इनको समझ लेते हैं, क्योंकि आपको जैसे भी करके ये टॉपिक आपको एकदम मक्खन हो जानी चाहिए। क्या बताया गया कि जब आइंस्टीन आपका क्वांटम मॉडल आया, तरंग का सिद्धांत आया, इन दोनों सिद्धांतों के आधार पर यह बताया गया प्रकाश कण और तरंग दोनों के रूप में चलता है। तो फ्रांसीस में, फ्रांस में बैठे लुइस भाई साहब ने कहा कि जिस प्रकार प्रकाश में ही द्वैत प्रकृति होती है, ऐसा अगर आप लोग मान रहे हैं तो ऐसा नहीं होता। प्रकाश में ही केवल दो प्रकृति नहीं पाई जाती, कुछ ऐसे कण भी होते हैं प्यारे बच्चों जिनमें दो प्रकृति पाई जाती है। उन्होंने कहा कैसे, तो भाई डी ब्रोगली ने बताया कि जब कोई द्रव्य कण गतिमान होता है तो वो तरंग के भांति भी व्यवहार करता है, जैसे इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन। प्यारे बच्चों, तो उससे संबंधित लोगों ने कहा भाई डी ब्रोगली तरंग जो तरंग की तरह व्यवहार करेगा उसकी तरंग दैर्घ्य क्या होगा, उस तरंग दैर्घ्य के लिए व्यंजक क्या हो गया भाई। प्लांक क्वांटम सिद्धांत के अनुसार जब वो कण के भांति रहेगा तब E इक्वल टू क्या हो जाएगा, एच न्यू हो जाएगा। यदि उसका द्रव्यमान m है तो ऊर्जा हो जाएगी E equal to M C square. दोनों की तुलना कर दी पहले बच्चों, फिर आगे एकदम मक्खन वाला टॉपिक है, हम लोगों ने ये निकाल लिया। तो आप चाहो तो इसका एक स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। अब हम बात करेंगे आपके एग्जाम में कभी कभार नहीं, अधिकतर रेयर केस में प्रश्न पूछा जाता है प्यारे बच्चों, कौन सा, वो है विभिन्न तरंग दैर्घ्यों के लिए, विभिन्न कणों के लिए तरंग दैर्घ्य का व्यंजक, विभिन्न कणों के लिए, जैसे यहाँ विभिन्न कण कोई भी हो सकता है। तो आप इसका एक स्क्रीनशॉट लीजिएगा, उस टॉपिक की चर्चा कर लेते हैं, फिर उसके बाद इस चैप्टर को द एंड कर देंगे। एक पार्ट और आएगा प्यारे बच्चों, इसका न्यूमेरिकल, इस पे जितने फार्मूले आपने पढ़ा हर एक फार्मूले पे न्यूमेरिकल आपको मिलेगा, ठीक। तो गाइस हमारी लास्ट टॉपिक है विभिन्न प्रकार के कणों के लिए डी ब्रोगली तरंग दैर्घ्य क्या होगा। प्यारे बच्चों प्रश्न को एकदम डीपली से समझिएगा, क्योंकि आपके एग्जाम में ये प्रश्न कई बार पूछा है प्यारे बच्चों, तो ध्यान से देखिएगा। हम करते क्या है, अगर हम मान लें कि माना कोई आवेशित कण क्यू है, ठीक, माना कोई आवेशित कण, क्या माना कोई आवेशित कण क्यू है जो कि वी वेग से क्या है प्यारे बच्चों, गतिशील है, जो कि जो कि वी वेग से गतिशील है। क्या है, वी वेग से गतिशील है, ठीक, वी वेग से क्या है, ये गतिशील है। तो प्यारे बच्चों ध्यान से अगर देखिएगा तो अगर जब ये क्या है, वी वेग से क्या है, गतिशील है, तो हम करते क्या है, तो अगर कोई आवेशित कण क्यू वी वेग से गतिशील है तो उसकी गतिज ऊर्जा होगी हाफ एम वी स्क्वायर। क्या होगा, हाफ एम वी स्क्वायर। तो उस कण की, उस कण की गतिज ऊर्जा, उस कण की गतिज ऊर्जा क्या होगा, ध्यान से देखिएगा, गतिज ऊर्जा होगा K equal to half M V square. दो का गुणा कर दें इधर क्रॉस मल्टीप्लाई तो टू के बराबर आ जाएगा एम वी स्क्वायर, ठीक। ध्यान से देखिएगा, यम को इधर कर दें तो टू के बटे कितना आ जाएगा, यम आ जाएगा, ठीक, बराबर वी स्क्वायर. इधर स्क्वायर हटाएंगे तो इधर क्या लग जाएगा, अंडर रूट लग जाएगा, तो टू के बटे क्या आ जाएगा, यम आ जाएगा बराबर वी, ठीक। ये वी की वैल्यू आई, किसकी वैल्यू आई पहले बच्चों, वी की वैल्यू। अब हमको क्या निकालना, संवेग निकालना। क्यों, क्योंकि हमको लैम्डा निकालना है, लैम्डा इक्वल टू एच बटे पी, तो जब तक पी का मान नहीं आएगा तो कहां से आप निकाल पाओगे। तो संवेग, संवेग क्या होता है प्यारे बच्चों, संवेग का फॉर्मूला होता है P equal to M into V, M into V. तो ये एम, वी का मान कितना है, अंडर रूट में टू के बटे एम, अंडर रूट टू के बटे एम। ध्यान से देखिएगा, अब इस यम को हम लिख सकते हैं अंडर रूट एम गुणे अंडर रूट एम ना, और ये गुणे कितना है टू के बटे एम। ये एम से एम कैंसिल हो जाएगा, अंडर रूट अंडर रूट दोनों में है तो गुणा कर सकते हैं, तो टू के एम आ जाएगा और पूरे के रूप में अंडर रूट लग जाएगा। ये पी का मान आया, किसका मान आया प्यारे बच्चों, पी का मान। हमको क्या निकालना है, लैम्डा निकालना। हमको क्या निकालना है प्यारे बच्चों, लैम्डा। तो लैम्डा इक्वल टू क्या आ जाएगा, एच बटे पी। अब एच पी का मान कितना है, पी का मान है under root two M K, two M K. ये आया विभिन्न कणों के लिए तरंग दैर्घ्य का व्यंजक, विभिन्न तरंग दैर्घ्यों के लिए क्या आ गया, व्यंजक आ गया। अब, अब हम मानते हैं कि यदि जो आपका जो कण है वो वी वेग से गतिशील न होकर किसी वोल्टेज के द्वारा, या हम कह दें किसी बैटरी के द्वारा वो क्या है, गतिशील है, या हम कह दें वी वोल्ट से वो त्वरित है। तो कंडीशन दे रहे हैं, यदि यदि Q आवेश, यदि Q आवेश V bolt से क्या हो, त्वरित हो, V bolt से क्या हो, त्वरित हो, अगर प्यारे बच्चों बताओ कि वो V volt से त्वरित होगा तब जो गतिज ऊर्जा होगा वो K equal to क्या आ जाएगा, QB हो जाएगा, K equal to QB। तो ये चीज यहां पर रख दें तो लैम्डा इक्वल टू क्या आ जाएगा, H बटे टू एम के क्यू बी आ जाएगा अंडर रूट में। ये आ गया प्यारे बच्चों लैम्डा का व्यंजक। ठीक प्यारे बच्चों, इस प्रकार हम विभिन्न कणों के लिए तरंग दैर्ध्य का व्यंजक प्राप्त कर सकते हैं। उम्मीद है कि आपको ये चीज समझ में भी आया होगा। आप इसका एक स्क्रीनशॉट लीजिएगा प्यारे बच्चों। I hope कि आज की टॉपिक, आज की वीडियो में मैंने जितनी टॉपिकें बताई हैं सारी टॉपिक आपके एग्जाम के जिससे मोस्ट इंपॉर्टेंट है प्यारे बच्चों, और उम्मीद करता हूं कि आपको समझ में भी आया होगा। अगर कहीं भी किसी प्रकार का डाउट रह गया होगा तो कमेंट सेशन में प्यारा सा कमेंट जरूर कीजिएगा।